भी गवर्नमेंट के डॉक्टर्स हैं जो इन सर्विस हैं, अगर वो उनको प्रैक्टिस अलाउड है, जिनको प्रैक्टिस अलाउड है, वो सुपर स्पेशलिस्ट पचास रुपये पर पेशेंट चार्ज कर सकते हैं।
सिर्फ पचास रुपये?
हाँ जी। और जो स्पेशलिस्ट हैं विद पीजी क्वालिफिकेशन वो तीस रुपये पर पेशेंट चार्ज कर सकते हैं, और जो अदर्स हैं वो ट्वेंटी रुपीज़ पर पेशेंट चार्ज कर सकते हैं। लेकिन डॉक्टर्स जो हैं उनको ऐसा लगता है कि सरकार नाम की कोई चीज़ नहीं है, तो जितने भी डॉक्टर्स हैं वो अपनी मन मर्जी से उन्होंने अपनी फ़ीस जो है फिक्स की है। कुछ डॉक्टर्स पाँच सौ रुपये फ़ीस ले रहे हैं, कुछ डॉक्टर्स चार सौ रुपये फ़ीस ले रहे हैं, कुछ डॉक्टर्स हज़ार रुपये फ़ीस ले रहे हैं और कुछ डॉक्टर्स पंद्रह सौ रुपये भी फ़ीस ले रहे हैं। और इसमें ये सब हेड ऑफ the department जो है Private Practice कर रहे हैं, जबकि इस ऑर्डर में लिखा गया है कि वो Private Practice नहीं कर सकते हैं, उनकी Private Practice को बैन किया गया है। लेकिन इस ऑर्डर को और ऑनरेबल हाई कोर्ट ने जो अपहोल्ड कर दिया ऑर्डर को, उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा और ऑर्डर जो है हेड ऑफ the departments उसकी वायलेशन कर रहे हैं। तो चीफ सेक्रेटरी साहब को देखना चाहिए कि भाई कौन-कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट है जिस जिस डिपार्टमेंट के कमिश्नर सेक्रेटरी या एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी अपने डिपार्टमेंट्स के ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं, तो क्यों नहीं कर रहे हैं। तो
आप देख रहे हैं News sehar India और मैं हूं अरफाज़ मडैंग। आज जिस खबर से हम आपको रूबरू करवाने जा रहे हैं वो खबर आपके लिए बहुत अहम होने वाली है। खासकर अगर हम बात करें मेडिकल डिपार्टमेंट से जुड़े हुए हमारे जो डॉक्टर्स हैं उनके लिए जो एक ऑर्डर आया हुआ था उनकी Private Practice को लेकर के, और काफ़ी दिनों से आप वो ऑर्डर्स पे खबरें देख रहे हैं। और जो हमारे Govt Doctors Jo Private Practice kartay hai Unki Fees को लेकर के अगर हम बात करेंगे, कितनी फ़ीस जो है उनको लेनी चाहिए और कितनी वो लेते हैं। बड़े नामी गिरामी डॉक्टर्स हैं जो हज़ार हज़ार पंद्रह पंद्रह सौ रुपया जो है फ़ीस प्राइवेट जो है वो चार्ज करते हैं, उस पर भी चर्चा करेंगे। काफ़ी लाभदायक जो ये आज की खबर आपको होने वाली है, आप इसको ज़रूर देखिए भी और शेयर भी कीजिए। हमारे साथ खास बातचीत में मौजूद हैं senior social activist Sukesh C Khajuria ji. सारी जानकारी हम इनसे साझा करेंगे और इनसे लेंगे। सुकेश जी, सबसे पहले हम बात करेंगे ये जो ऑर्डर जो निकला था जिसमें Private Practice को लेकर के जो बात की गई थी और किन डॉक्टर्स पे वो ऑर्डर जो है लागू होता है और कुछ डॉक्टर्स के खिलाफ कुछ कार्रवाई भी देखने को मिली थी कुछ दिन पहले, तो क्या कुछ पूरा मामला है?
देखिए, मैं आपको ये बताता हूँ कि हमारी पहले जो स्टेट थी उसके बाद हमारी स्टेट को यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट कर दिया गया। दो यूनियन टेरिटरीज बनाई गई, एक जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी और एक लद्दाख यूनियन टेरिटरी।
जब ये यूनियन टेरिटरीज़ बनी, आपको ये मालूम होगा कि हिंदुस्तान में नौ यूनियन टेरिटरीज़ हैं। सिर्फ ये ही दो यूनियन टेरिटरीज़ हैं जहाँ पे Private Practice को अलाउ किया गया है, बाकी सब जगह पे Private Practice को बंद किया गया है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एक ऑर्डर निकाला गया था कि हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स की प्रैक्टिस को बैन किया गया। वो ऑर्डर नंबर था 43 HME of 2013। ये 17 जनवरी 2013 में निकाला गया था। बेसिकली क्या था कि जम्मू कश्मीर में Private Practice को बंद करने के लिए इसको फेज मैनर में स्टार्ट किया था कि जो प्रिंसिपल बनेंगे वो Private Practice नहीं करेंगे। उस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट किया गया। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो भी सुप्रिटेंडेंट बनेगा या मेडिकल सुप्रिटेंडेंट बनेगा वो Private Practice नहीं करेगा, उस ऑर्डर को भी इम्प्लीमेंट किया गया। उसके बाद एक ऑर्डर निकाला गया 17 जनवरी 2013 में। उस ऑर्डर में ये कहा गया कि in the interest of the administration and patient care it is hereby order that head of the departments in government medical colleges and associated hospitals and government dental colleges of the state shall not indulge in private practice. तो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स की प्रैक्टिस को बैन किया गया, लेकिन कुछ हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स इकट्ठे हुए जिनमें डॉक्टर आशुतोष गुप्ता और अदर्स थे, उन्होंने इस ऑर्डर को चैलेंज किया। इस ऑर्डर को जब चैलेंज किया तो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने, वहां पे जस्टिस बंसी लाल भट्ट थे, उन्होंने इसको डिसमिस कर दिया है, इस पिटीशन को डिसमिस कर दिया, क्योंकि उन्होंने कहा कि इस पिटीशन में मेरिट नहीं है और अपहेल्ड कर दिया। तो अब उसके बाद क्या हुआ कि ये जो ऑर्डर है HME 43 2013, ये सेक्रेटरीट से गैप हो गया, सेक्रेटरीट से गुम हो गया और उसके बाद इस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करने की नौबत ही नहीं रही। अब कैसे गुम हुआ ये it is a matter of investigation कि सेक्रेटरीट के अंदर ये ऐसे ऑर्डर कैसे गुम हो जाते हैं। जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी हैं, ये उनका दायित्व है कि वो जब लिखा गया हो कि in the interest of the administration and patient care ऐसे ऑर्डर्स को वो इंप्लीमेंट करें, लेकिन डॉक्टर्स जो हैं, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स जो हैं, उन्होंने इस ऑर्डर की जितनी वायलेशन कर सकते हैं उतनी कर रहे हैं। सब हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जो हैं Private Practice कर रहे हैं, जबकि इस ऑर्डर में लिखा गया है कि वो Private Practice नहीं कर सकते हैं, उनकी Private Practice को बैन किया गया है। लेकिन इस ऑर्डर को और ऑनरेबल हाई कोर्ट ने जो अपहोल्ड कर दिया ऑर्डर को, उसको इंप्लीमेंट नहीं किया जा रहा और ऑर्डर जो है हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स उसकी वायलेशन कर रहे हैं। तो चीफ सेक्रेटरी साहब को देखना चाहिए कि भाई कौन कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट है जिस जिस डिपार्टमेंट के कमिश्नर सेक्रेटरी या एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी अपने डिपार्टमेंट्स के ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं तो क्यों नहीं कर रहे हैं। तो ये चीफ सेक्रेटरी साहब को उसकी कॉग्निजेंस लेनी चाहिए और एलजी साहब को भी इस बात की कॉग्निजेंस लेनी चाहिए कि हमारे एडमिनिस्ट्रेशन में कौन कौन से ऐसे ऑर्डर्स हैं जो in the interest of the administration हुए हैं या पेशेंट केयर में हुए हैं, उनको इम्प्लीमेंट क्यों नहीं किया जा रहा।
तो जी, अभी कुछ दिन पहले हम देख रहे थे, कुछ खबरें चल रही थी जिसमें कुछ डॉक्टर्स के खिलाफ जो है कार्रवाई भी देखने को मिली जो प्राइवेट प्रैक्टिस कर रहे थे।
देखिए, ये सरकार ने कहा है कि जो भी डॉक्टर्स वर्किंग आवर्स में वो प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं करेंगे, और जब आप प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो वर्किंग आवर्स में नहीं करेंगे, तो इसको ये बेसिकली जो है ये प्राइवेट प्रैक्टिस इसलिए बैन की गई क्योंकि पूरे हिंदुस्तान में ये डिसाइड हो गया हुआ है कि आप जब तक प्राइवेट प्रैक्टिस को बंद नहीं करेंगे तो in the interest of the administration और पेशेंट केयर आप अच्छे डॉक्टर्स मेडिकल कॉलेज में प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे।
ये सब ये सब डॉक्टर्स पे लागू होता है।
Article 21 of the constitution says right to life is my fundamental right. अगर आपने मेरी लाइफ को प्रोटेक्ट करना है तो आपको अच्छे डॉक्टर्स प्रोड्यूस करने पड़ेंगे। तो अगर आप अच्छे डॉक्टर्स नहीं प्रोड्यूस कर रहे हैं तो आप मेरा आर्टिकल 21 को वायलेट कर रहे हैं। तो इसलिए आपको आर्टिकल 21 जो है उसको इंप्लीमेंट करने के लिए प्राइवेट प्रैक्टिस बंद करनी पड़ेगी, और प्राइवेट प्रैक्टिस जब तक बंद नहीं करेंगे तब तक आप अच्छे डॉक्टर्स प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। और जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी हैं वो मूर्ख दर्शक बन के नहीं देख सकते हैं कि हमारे ऑर्डर की डॉक्टर्स जो हैं वो वायलेशन करें, जबकि इसमें लिखा गया है कि हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स की प्रैक्टिस को बैन किया गया है, लेकिन इस ऑर्डर को इंप्लीमेंट करने के लिए सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी को ही ये ऑर्डर को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा और जो डॉक्टर्स इस ऑर्डर को वायलेट कर रहे हैं उनके खिलाफ एक्शन लेना पड़ेगा।
तो ये जो पिछले दिनों एक्शन लिया गया है, इससे आप मुतमईन नहीं हैं?
बेसिकली आप सिलेक्टिव बेसिस पे एक्शन नहीं ले सकते हैं। आप जब यहां लिखा गया है कि सारे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स की प्रैक्टिस को बैन किया गया है तो आपने सब हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स की प्रैक्टिस को बैन कर देना है। जब कहा गया कि प्रिंसिपल प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं तो प्रिंसिपल प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं। जब कहा गया है कि आपके जो भी सुप्रिटेंडेंट है मेडिकल के वो प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं तो वो प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं। जब आपने कहा है कि डिप्टी सुप्रिटेंडेंट प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं तो वो प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं।
तो हमने उनके बारे में नहीं कहा कि प्रिंसिपल प्रैक्टिस कर रही हैं या सुप्रिटेंडेंट प्रैक्टिस कर रहे हैं या मेडिकल सुप्रिटेंडेंट प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स सारे प्रैक्टिस कर रहे हैं और वो वायलेशन कर रहे हैं इस ऑर्डर की। और ऑनरेबल हाई कोर्ट की जो जजमेंट आई जिसमें इनकी रिट को डिसमिस किया गया, उसकी भी वायलेशन कर रहे हैं।
तो कुछ ऐसे शिकायतें आपके पास आती हैं कि HODs जो हैं वो Private Practice में इंडल्ज हैं?
अभी देखिए, आज के न्यूज़पेपर में उन्होंने ये बताया है कि कौन कौन से हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स हैं और कौन कौन सी जगह पे वो प्रैक्टिस कर रहे हैं, Private Practice कर रहे हैं।
Private Practice.
तो इससे बड़ी बात क्या है कि एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी फिर भी खामोश मूर्ख दर्शक बन के देख रहे हैं। तो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी का दायित्व बनता है कि वो गवर्नमेंट के ऑर्डर्स को लेटर एंड स्पिरिट में इंप्लीमेंट कराएं।
तो सुकेश जी, अगर बात करें हम जिस तरह से Private Practice तो ये डॉक्टर्स करते ही हैं और फीस को लेकर के काफ़ी ज़्यादा वो रहता है, तो उसके लिए भी कोई
उसमें ये है कि जो भी गवर्नमेंट के डॉक्टर्स हैं, जो इन सर्विस हैं, अगर वो उनको प्रैक्टिस अलाउड है, जिनको प्रैक्टिस अलाउड है, वो सुपर स्पेशलिस्ट पचास रुपये पर पेशेंट चार्ज कर सकते हैं।
सिर्फ पचास रुपये?
हाँ जी। और जो स्पेशलिस्ट हैं विद पीजी क्वालिफिकेशन वो तीस रुपये पर पेशेंट चार्ज कर सकते हैं और जो अदर्स हैं वो ट्वेंटी रुपीज़ पर पेशेंट चार्ज कर सकते हैं। लेकिन डॉक्टर्स जो हैं उनको ऐसा लगता है कि सरकार नाम की कोई चीज़ नहीं है, तो जितने भी डॉक्टर्स हैं वो अपनी मन मर्जी से उन्होंने अपनी फ़ीस जो है फिक्स की है। कुछ डॉक्टर्स पाँच सौ रुपये फ़ीस ले रहे हैं, कुछ डॉक्टर्स चार सौ रुपये फ़ीस ले रहे हैं, कुछ डॉक्टर्स हज़ार रुपये फ़ीस ले रहे हैं और कुछ डॉक्टर्स पंद्रह सौ रुपये भी फ़ीस ले रहे हैं। और इसमें यह भी लिखा गया है कि ये जो कंसल्टेशन फ़ीस फिक्स की गई है, अगर इसकी कोई वायलेशन करेगा उसकी पेनल्टी है under section 15 of the Jammu and Kashmir Public Man and Public Servant Declaration of Assets and Other Provisions Act eighteen nineteen eighty three. ठीक है। तो अब ये काम जो है ये एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी को देखना है कि कौन कौन सा डॉक्टर एक्सेस फीस चार्ज कर रहा है, क्योंकि अगर आप आम लोगों के बारे में नहीं सोचेंगे तो कौन सोचेगा। अब कोई अमेरिका से, यूएसए से या रशिया से कोई कमिश्नर सेक्रेटरी तो नहीं बुलाए जाएंगे कि भाई आप आके ऑर्डर इंप्लीमेंट कीजिए, हमारे यहाँ पे जो कमिश्नर सेक्रेटरी हैं वो ऑर्डर इंप्लीमेंट करने के काबिल नहीं हैं। तो it is a matter of grave concern for all of us कि अगर डॉक्टर्स पैरेलल गवर्नमेंट बना रहे हैं, अपनी मर्जी से पाँच सौ रुपया, चार सौ रुपया फीस, हज़ार रुपया फीस, पंद्रह सौ रुपया फीस, जो जिसको सूट करता है वो उस तरीके से उसने कंसल्टेशन फीस अपनी फिक्स कर दी है। लेकिन इस ऑर्डर की वायलेशन जितनी हो सकती है वो कर रहे हैं।
सुकेश जी, ये सब होता कैसे है? अगर हम बात करें आम आदमी के लिए तो उसके लिए कानून में बहुत सारे प्रावधान हैं, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ भी देखने को मिलती हैं, लेकिन ये सारा गोलमाल कैसे चलता है? सरकार हो या यूटी एडमिनिस्ट्रेशन हो, कैसे हो पाता है?
देखिए, जब those who are at the helm of the affairs वो सीरियस नहीं होते हैं, वो अपनी चीज़ों को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं, तो शरीफ आदमी जो है ना वो सबसे ज़्यादा बड़ा बदमाश होता है। वो एकदम रेट बढ़ा लेता है। अभी आप देखिए डेंगू हुआ और आप जो है सभी डीसी का ये दायित्व था कि वो देखते अपने अपने एरियाज में कि जब अगर डेंगू हो गया है तो आप जो कीवी का पीस है वो तीस रुपए पर पीस मिलता है, लेकिन आज उन सबको पता चल चुका है कि डेंगू जो है वो इतना ज़बरदस्त तरीके से स्प्रेड हो गया है और लोगों को कीवी चाहिए, तो आज आपको कीवी का पीस साठ रुपए पर पीस मिलेगा। और नारियल पानी जो है, जो आप नारियल पानी ताज़ा वाला लेना है वो साठ रुपये या सत्तर रुपये पर पीस मिलेगा, लेकिन दूसरा नारियल जो है वो तीस रुपये चालीस रुपये पर पीस मिलेगा। तो इससे लगता है कि जो कंसर्निंग डिसीज हैं वो अपना काम नहीं कर पा रहे हैं, वो प्राइजेस पे कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, तो जो लोग हैं वो अपने अपने तरीके से चार्जेस लगा रहे हैं। अब आप पचास रुपये बकरी का किलो दूध लेने के लिए आपको आठ सौ रुपया किलो देना पड़ेगा। अगर आपका कोई जान पहचान का होगा वो बेचारा फ्री में भी दे देगा, जिसमें इंसानियत होगी वो आपको मुफ्त में देगा, लेकिन जिसने मौके का फ़ायदा उठाना होगा वो आठ सौ रुपया किलो देगा, सात सौ रुपया किलो देगा, छः सौ रुपया किलो देगा, क्योंकि उसको ये मालूम है कि सरकार नाम की कोई चीज़ नहीं है।
जी सुकेश जी, ये जो कार्रवाइयाँ बीच बीच में हम देखने देखते हैं, क्या ये सिर्फ आई वाश होता है? ग्राउंड लेवल तक वो चीज़ें नहीं इम्प्लीमेंट हो पाती हैं, या आम व्यक्ति को जो सुविधाएं मिलनी चाहिए वो हमेशा उनसे महरूम रहेगा?
जब सरकार कोई चीज़ करना चाहे तो वो कर सकती है, क्योंकि वो सरकार है, लेकिन सरकार की मंशा होनी चाहिए करने में। लेकिन सरकार इसलिए नहीं कर पाती क्योंकि सरकार की मंशा नहीं होती है। और जब एलजी साहब जो है अगर कॉग्निजेंस लेंगे इन चीज़ों की, वो देखेंगे कि भाई ये चीज़ें जो क्यों नहीं इम्प्लीमेंट हो रही हैं, और no work no pay rule जो है इनके ऊपर भी अप्लाई होता है, because they are not above law. हर आदमी जो है कानून से ऊपर नहीं है, ठीक है। तो जब वो कानून से ऊपर नहीं है तो कानून का शिकंजा जो है उसके ऊपर कस के रखना चाहिए।
जी, क्या एक मैसेज रहेगा आपका आम जनता के लिए?
देखिए, मेरा मैसेज तो यही है कि system at its own work करना चाहिए। अगर मैं किसी भी लैब में जाता हूँ, वहाँ पे मैं डेंगू पॉजिटिव डिटेक्ट हो जाता हूँ, तो मुझे किसी भी कंसर्निंग ऑफिसर को ये नहीं कहना पड़ना चाहिए कि मैं डेंगू का पेशेंट हूँ, आप मेरे घर में आके स्प्रे कीजिए, आप मेरे घर में या मेरी गली में आके फॉगिंग कीजिए। मुझे कॉरपोरेटर को कहने की ज़रूरत नहीं पड़ी पड़नी चाहिए, मुझे मलेरिया अफसर को फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। वो जो सिस्टम है वो एट इट्स ओन वर्क करना चाहिए, ताकि एक आदमी को लगना चाहिए कि सरकार नाम की चीज़ है, मेरी लाइफ को प्रोटेक्ट कर रही है। तो जब सरकार नाम की चीज़ ही नहीं है तो वो उसके अंदर कॉन्फिडेंस जो है, ट्रस्ट डिफिसिट जो है वो पैदा हो जाएगा। जब आम लोगों को ये पता लगना शुरू हो जाए कि डीजीपी प्रिजन जो है वो सेफ नहीं है, तो what to talk of common man. तो ये ट्रस्ट डिफिसिट जो है जब पैदा हो जाएगा तो सरकार के ऊपर लोगों का विश्वास खत्म हो जाएगा।
चलें, शुक्रिया हमारे से बातचीत करने के लिए।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ senior social activist Sukesh C Khajuria ji. आपकी इस सब पे क्या राय है, आप भी अपनी राय जो है ज़रूर साझा कीजिएगा। इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहें News sehar India. मैं अरफाज़ अहमद डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।